Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे।
इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि हर एक स्टूडेंट को काफ़ी नेसेसरी होता है। वह है कि आपको बोर्ड एग्ज़ाम में पास होने के लिए क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए हम कह रहे हैं कि आपको बोर्ड एग्ज़ाम में पास होने के लिए कम से कम कितने नंबर लाना होता है। तो यहाँ पे हम आपको कक्षा दस और कक्षा बारह दोनों में आपको बोर्ड एग्ज़ाम में सबसे कम से कम जो आपका passing mark होता है वो कितना होता है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और आप लोग अगर उतना नहीं ला पाएंगे तो किस ट्रिक से उतना नंबर आप लोग ला पाएंगे और आप लोग अपने बोर्ड एग्ज़ाम में पास हो पाएंगे, इस टॉपिक पर ये भी ट्रिक हम आपको बताएंगे। तो आपको कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो हिंदी या इंग्लिश, ठीक है, या आपका ट्वेल्थ का फिजिक्स, केमिस्ट्री, कोई भी सब्जेक्ट हो, आप लोग कोई भी सब्जेक्ट में passing mark कितना होता है, कैसे लाएंगे, आज के इस वीडियो में हम आपको कई ट्रिक और टिप्स भी बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम क्लास ट्वेल्थ का देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे देखिए आपको क्लास ट्वेल्थ में टोटल फाइव सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट हिंदी, इंग्लिश, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान और इसके अलावा जो मैथ के स्टूडेंट हैं वो गणित पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको टोटल फाइव सब्जेक्ट जो है वो पढ़ने होते हैं। अब देखिए आपका जो हिंदी होता है वो पूर्णांक सौ का होता है, ठीक है, कितने का होता है, पूर्णांक सौ का होता है। और इंग्लिश भी कितनी का होता है, पूर्णांक सौ का ही होता है इंग्लिश। फिर उसके बाद अब बात रहा रसायन विज्ञान, तो इसमें क्या होता है कि आपको तीस नंबर प्रैक्टिकल के नंबर मिलते हैं, तीस नंबर आपको प्रैक्टिकल के मिलते हैं। फिर उसके बाद यहाँ भी भौतिक विज्ञान भी तीस नंबर आपको प्रैक्टिकल मिलते हैं और जीव विज्ञान में भी आपको तीस नंबर प्रैक्टिकल मिलता है। और बाकी जो गणित है इसमें आपको सौ का सौ पूरा रहता है, सौ में आपको नंबर लाना होता है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम में। देखिए यहाँ पे अगर आप लोग रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान, इन तीनों का वाइवा चलता है जिसे प्रैक्टिकल परीक्षा कहते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग राइट आंसर देंगे तभी आप सभी को वाइवा में पूरे तीस नंबर मिलेंगे। अगर आप लोग राइट आंसर नहीं देंगे तो सिर्फ आपको तेईस नंबर दिया जाएगा, यानी कि सभी विषय में, यानी रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान, इन तीनों में अगर आप लोग वाइवा का क्वेश्चन जो एग्जामिनर पूछते हैं, अगर आप लोग कोई रिप्लाई और कोई उत्तर नहीं देते तो आपको तेईस नंबर ही सिर्फ टीचर देंगे। अगर आप लोग सभी क्वेश्चन का आंसर बताएंगे तभी आपको तीस में तीस मिलेगा। अब फिर उसके बाद बात रहा कि आपको बोर्ड एग्जाम में passing mark कितने होते हैं आपके हर एक सब्जेक्ट में, ठीक है। तो जो हिंदी होता है इसमें आपको तैंतीस नंबर, यानी कि कक्षा बारह में आप अगर तैंतीस नंबर लाएंगे हिंदी में तभी आप पास होंगे, ठीक है। तो इसमें आपको तैंतीस नंबर लाने के लिए आप अपनी कॉपी में कुछ न कुछ आपको ज़रूर लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप सभी स्टूडेंट में से तीन लेवल के स्टूडेंट होते हैं। पहला होता है जो कि टॉपर होता है, दूसरा मीडियम और तीसरा जो कि बिल्कुल लो होता है, यानी कि वो कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं होता है। तो पहले और दूसरे का तो काम चल जाएगा, लेकिन जो तीसरा है, जो अभी तक ऐसे कई स्टूडेंट होंगे जो कि अपनी बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी किए ही नहीं, यानी अभी तक वो कुछ भी नहीं पढ़े हैं और उनकी बोर्ड एग्ज़ाम भी आ गई है, तो वो किस तरीके से पास होंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको बोर्ड एग्ज़ाम में तैंतीस नंबर लाने के लिए हिंदी में आपको लिखना होगा कुछ ना कुछ। जैसे आपके हिंदी का कोई भी पेपर है, ठीक है, उसमें आपका क्या होता है कि कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए होते हैं, इसमें से आपको क्या करना होता है कि जैसे कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर नहीं याद है, ठीक है, नहीं याद आ रहा है, तो आप लोग सिर्फ इस तरीके से क्वेश्चन नंबर डालिए और यहाँ पे लाइनिंग कीजिए और उत्तर डालने के बाद आप लोग पैसेज जो होते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए पैसेज दिए हुए, तो इसमें जो क्वेश्चन दिए होते हैं ना, इसी के आधार पे इसके आंसर दिए होते हैं, यानी कि देना होता है इस पैसेज में से छाट कर। तो आप लोग क्या कीजिए कि इसके क्वेश्चन में इस पैसेज में बीच में से कहीं यहाँ से यहाँ तक लाइन उठाकर उसमें आप लोग ऐड कर दीजिए, भर दीजिए, ठीक है, लिख दीजिए। तो इसमें अगर आपको पढ़ने भी नहीं आता, लिखने भी नहीं आता, फिर भी आप लोग ये काम कर सकते हैं। अगर आप लोग इतना कर दिए तो टीचर आपको कभी भी फेल नहीं करेगा, वो तैंतीस नंबर देकर क्या कर देगा, पास कर देगा। नेक्स्ट रहा इंग्लिश। इंग्लिश में भी आपको तैंतीस नंबर लाना होगा तभी आप लोग पास होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे, ठीक है। अगर तैंतीस नंबर से कम नंबर लाएंगे तो टीचर आपको पास नहीं करेगा, लेकिन अगर आप लोग कुछ ना कुछ लिखे रहेंगे तो टीचर आपको पास कर देगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए इंग्लिश का हो गया, तो इंग्लिश में आपको देखिए पेपर में आपको बहुत सारे चांसेस होते हैं जो आप पैसेज लिख करके, ठीक है, पास हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको सेक्शन बी में भी कई सारे दिए हुए क्वेश्चन, इसको आप लोग लिख कर पास हो सकते हैं, ठीक है। आपको फर्स्ट पेज में पैसेज दिए रहेंगे और यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिए सेक्शन बी में भी दिए रहेंगे और यहाँ पे देखिए ये आर्ट साइड वालों के लिए होता है जो कि पैसेज दिए होते हैं। आप लोग इन्हीं में से दो लाइन उठाकर जैसे यहाँ से टी डबल ओ टू के यहाँ से लेके, ठीक है, दीप तक आप लोग क्या कीजिए यहाँ पे, यानी कि कोई भी क्वेश्चन नंबर डालकर उसमें आप लोग लिख सकते हैं इस तरीके से। तो अगर ऐसे लिखेंगे तो टीचर को भी चांस रहेगा कि वो आपको पास कर देगा, क्योंकि टीचर सादे पेज पे कभी भी नंबर नहीं देते, वो फेल कर देते, इसलिए आप लोग कुछ ना कुछ जरूर लिखिए। और फिर उसके बाद बात रहा रसायन विज्ञान, ये भी आपका तैंतीस नंबर का है।
अगर आप लोग अपने यानी कि रसायन विज्ञान के वाइबा में प्रैक्टिकल परीक्षा में कुछ नहीं बताएंगे तो आपको तेईस नंबर मिलेगा और बाकी तैंतीस यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको तैंतीस नंबर मिलेगा, तेईस नंबर कुछ नहीं बताएंगे तो, तो ये हो गया छः और यहाँ पे पाँच यानी छप्पन नंबर ही मिलेंगे, ठीक है। अगर आप लोग कुछ बता दिए तो तीस में आपका ऐड होगा तैंतीस नंबर, ठीक है। इस तरीके से तैंतीस नंबर इसमें ऐड होगा तो ये हो गया तीन और ये हो गया छः, तिरसठ नंबर। तो इस तरीके से, ठीक है। और बाकी यहाँ पे देखिए भौतिक विज्ञान, तो ये भी आपका रहा तैंतीस नंबर का। और फिर उसके बाद यहाँ पे जीव विज्ञान में भी आपको तैंतीस नंबर लाना होगा, इसमें भी आप लोग वही ट्रिक फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप लोग देखिए, आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर नहीं याद है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे ओम के नियम को लिखिए, ठीक है, या विद्युत रासायनिक श्रेणी, इस तरीके से आप लोग लिखिए। तो आप लोग क्या कीजिए कि यहाँ पे आप लोग लिखिए विद्युत रासायनिक श्रेणी ये है कि, फिर उसके बाद डॉट डॉट डॉट, फिर उसके बाद जिसे हम विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं या कहलाता है। इस तरीके से आप लोग यानी कि फर्स्ट लाइन और लास्ट लाइन सही होना चाहिए। बीच में आपको यहाँ पे जो डॉट डॉट है इसमें अपने विचार लिख देना है या आपको अपने पेपर से कोई उठाकर पैसेज इसमें छाप देना है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। तो ये है ट्रिक। फिर उसके बाद देखिए आपको जीव विज्ञान में भी उतना होता है और आपके जो गणित होता है मैथ, ठीक है, इसमें भी आपका तैंतीस नंबर होता है। और देखिए गणित में आपको सौ में पूरे पूर्णांक में नंबर लाना होता है, तो आप लोग इसके लिए भी हार्ड वर्क कीजिए। फिर उसके बाद देखिए ये रहा आपका क्लास ट्वेल्थ के लिए, ठीक है। अब क्लास टेंथ का बात करते हैं तो क्लास टेंथ में आपको स्कूल से जो नंबर मिलते हैं वो तीस नंबर मिलते हैं। तो ये कंफर्म है कि अगर आप लोग का स्कूल में अच्छे परफॉर्मेंस रहेंगे तो आपको तीस नंबर ज़रूर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वो किसी बाहर से आने वाले एग्जामिनर के हाथ में ये नंबर आपके नहीं है। आपको इसके लिए टीचर से अच्छा बिहेवियर करना होगा, तभी आपको तीस नंबर टोटल मिल जाते हैं, पक्का है कि मिलते हैं। और बाकी जो पूर्णांक है वो सौ का ही होता है आपका भी, ठीक है। और इसमें बस passing mark कितने के होते हैं, यानी कि हिंदी होता है ये भी पूर्णांक सौ का होता है, विज्ञान भी पूर्णांक सौ के होते हैं, और सामाजिक विज्ञान भी, ठीक है, गणित गृह विज्ञान भी, और सभी मतलब सब्जेक्ट आपके पूर्णांक सौ के ही होते हैं, ठीक है। और इसमें passing mark बात रहा तो हिंदी में आपको पूरे तेईस नंबर लाने होंगे, तभी आप लोग पास होंगे, ठीक है। तो आप सभी लोग भी वही ट्रिक फॉलो कीजिएगा जो हम आपको बताए हैं। आपको इसी तरह क्या करना है कि ऐसे लिखने के बाद, यानी ये हमने अपने से नहीं लिखा, इसी क्वेश्चन में से इसको बनाकर ऐसे लिखे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे बीच में कुछ भी लिख देना है, यानी गाना वगैरह नहीं, इससे रिलेटेड ही लिखना है या पैसेज आपको छाप देना है। बाकी उसके बाद जिसे हम विद्युत रासायनिक श्रेणी कहते हैं या कहलाते हैं, इस तरीके से ओम के नियम को भी आप लोग ओम के नियम को लिखिए तो ओम का नियम यह कहलाता है कि डॉट डॉट डॉट, इसे हम ओम का नियम कहते हैं, ठीक है, ऐसे।
आप लोग भी इस तरीके से हिंदी में भी वही कर लीजिएगा और आपका विज्ञान में भी तेईस नंबर आपको मिलेगा। और फिर उसके बाद सामाजिक विज्ञान में भी तेईस नंबर जो होता है passing mark होता है। कुछ ना कुछ आप लोग ज़रूर लिखिएगा, ये नहीं कि आप लोग सिर्फ इसी तरह सादा छोड़ देंगे। अगर सादा छोड़ दोगे तो टीचर कभी ज़िंदगी में भी पास नहीं करेगा आपको, तो इसलिए आप लोग सादा मत छोड़िएगा, कुछ ना कुछ ज़रूर लिख दीजिएगा। और बाकी के फालतू वगैरह बात मत लिखिएगा, उसका टॉपिक से रिलेटेड और स्टडी से रिलेटेड ही लिखिएगा। गणित और गृह विज्ञान में भी आपको तेईस नंबर, कला में भी आपको, संस्कृत में भी तेईस नंबर, बाकी अंग्रेजी में भी आपको तेईस नंबर। और इसमें देखिए आपको तीस नंबर स्कूल से मिलेंगे और तेईस नंबर आप लोग बोर्ड एग्जाम में ला देंगे, तो आपको यहाँ पे तेईस और यहाँ पे यानी कि आपको तिरपन नंबर टोटल लाना होगा, ठीक है। तो आपको टोटल तिरपन नंबर मिल जाएंगे। तो आपको इस तरीके से लिखना होगा, यानी यही है passing mark. तो अगर आप लोग इतना नंबर ला देंगे अपने बोर्ड एग्जाम में तो आप लोग बिल्कुल पास हो जाएंगे, आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी, ठीक है। और इससे कम नंबर लाएंगे तो आप लोग को फेल कर दिया जाएगा। लेकिन जो हम ट्रिक बताए उस ट्रिक से अगर आप लोग लिखोगे तो आपका नंबर जब भी रहेगा तो तैंतीस और तेईस से ऊपर ही रहेगा और आप लोग पास हो जाओगे, ओके। और इसी तरह के और भी इंपॉर्टेंट ट्रिक और टिप्स और बोर्ड एग्जाम में पास होने के लिए ट्रिक देखना चाहते हैं तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं।
और हाँ, एक हमारा करेक्ट शिक्षा यूट्यूब चैनल है जिसपे क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम की तैयारी कराई जा रही है। उस चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें और एक छोटी सी प्यारी सी अपनी कमेंट कर दें। और एक हमारे सेकंड चैनल टेक्निकल लवली है, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। Thank you, all the very best, bye bye.